जैसा कि पिछले वीडियो में Steam turbine के बारे में बताया था, आज उसी के आगे मैं Steam turbine के कितने प्रकार और उनके कार्य सिद्धांत क्या हैं, एक दूसरे Steam turbine की तुलना उनके बारे में बात करूँगा। अगर आपने अभी तक Steam turbine की वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन पर या डिस्क्रिप्शन में वीडियो लिंक है, देख सकते हैं। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर ले, क्योंकि यहाँ पावर प्लांट और स्टडी संबंधित हर जानकारी अपलोड होती रहती है। तो चलिए जानते हैं टर्बाइन के प्रकार। सामान्यतः टर्बाइन दो प्रकार के होते हैं, impulse turbine जिसे कि हिंदी में आवेगी टर्बाइन भी कहा जाता है, तथा दूसरा रिएक्शन टर्बाइन जिसे कि प्रतिक्रिया टर्बाइन भी कहते हैं। पहले हम impulse turbine के बारे में जान लेते हैं, जिसका कार्य सिद्धांत है अगर टर्बाइन फ्लूइड के सिर्फ काइनेटिक एनर्जी का उपयोग करे तो उसे impulse turbine कहा जाता है। इस प्रकार के टर्बाइन में पहले प्रेशर एनर्जी या हीट को काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है, उसके बाद काइनेटिक एनर्जी को टर्बाइन को रोटेट करने के लिए उपयोग में लिया जाता है। फ्लूइड सिर्फ काइनेटिक एनर्जी का इस्तेमाल करता है और फ्लूइड का प्रेशर इनलेट और आउटलेट पर कांस्टेंट रहता है। Pelton wheel turbine impulse turbine का ही एक उदाहरण है। Impulse turbine के इस फिगर में आप देख सकते हैं कि रनर में बकेट्स अटैच हैं और इसमें यह केसिन से कवर किया हुआ है। यह नोजल है। नोजल से जो हाई स्पीड स्टीम है जो स्ट्राइक करेंगे बकेट्स पर, और ये बकेट्स फोर्स करेंगे रनर को रोटेट करने के लिए, और रनर अपने ही एक्सिस पर रोटेट होंगे। यहाँ एक बात का ध्यान रखा जाता है कि नोजल से आने वाले स्टीम की वेलोसिटी दुगनी होनी चाहिए उस रनर की स्पीड से, ताकि ज़्यादा फोर्स के साथ बकेट्स पर स्ट्राइक कर सके और रनर को उसके आरपीएम स्पीड तक रोटेट करा सके। प्रैक्टिकली देखें तो हम impulse turbine में तीन चार नोजल्स का यूज करते हैं ताकि जो टर्बाइन के हाई लोड्स हैं उसी से डील कर सकें और टर्बाइन के आउटपुट को इंक्रीज कर सकें। अब हम जान लेते हैं रिएक्शन टर्बाइन। अगर हम बात करें रिएक्शन टर्बाइन की तो फ्लूइड और प्रेशर या वेट को रिएक्शन से टॉर्क जनरेट करता है, उसे रिएक्शन टर्बाइन कहते हैं। रिएक्शन टर्बाइन को समझने के लिए हमें न्यूटन के थर्ड लॉ ऑफ मोशन को याद करना होगा, जिसमें कि एक्शन और रिएक्शन यानी क्रिया और प्रतिक्रिया को समझाया गया है। जब फ्लूइड प्रेशर के साथ टर्बाइन में फ्लो करती है तो उसका कुछ भाग काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होता है जो टर्बाइन को रोटेट करता है। जैसा कि आप इस फिगर में देख सकते हैं, impulse turbine में नोजल फिक्स्ड होते हैं, लेकिन रिएक्शन टर्बाइन में नोजल फिक्स्ड ना होके रोटेटिंग होते हैं, यानी कि इसमें नोजल फिक्स ना होके रोटेट करता है, मूव करता है।
रिएक्शन टर्बाइन में कुछ फिक्स ब्लेड और कुछ मूविंग ब्लेड्स के साथ सारे ब्लेड्स की व्यवस्था बनी होती है। संक्षेप में इम्पल्स और रिएक्शन टर्बाइन की तुलना करें तो अच्छी दक्षता और पावर के अधिक उत्पादन के लिए रिएक्शन टर्बाइन का उपयोग करते हैं तथा कम उत्पादन के लिए impulse टर्बाइन का उपयोग करते हैं। Impulse टर्बाइन कम स्थान का घेराव करता है, जबकि रिएक्शन टर्बाइन ज़्यादा स्थान घेराव करता है। Impulse टर्बाइन के ब्लेड का उत्पादन आसान होता है, लेकिन रिएक्शन टर्बाइन के ब्लेडों का उत्पादन बहुत कठिन होता है। उम्मीद है अब आपको इम्पल्स और रिएक्शन टर्बाइन के बीच का अंतर समझने में इस वीडियो के बाद आसानी होगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें और आगे किस टॉपिक पर वीडियो या विश्लेषण चाहते हैं उस पर कमेंट भी करें। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।